गर्मी के मौसम में मिल जाए ऐसा बढ़िया सा BREAKFAST तो मज़ा ही आ जाए। विंटर्स में तो पराठों के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं हमारे पास, गोभी का, मूली का, मटर का, मेथी का, लेकिन समर में जो हमारे पास होते हैं ऑप्शन पराठे के नहीं होते, इसलिए मैं बना रही हूँ हरे MOONG PARANTHA और बूंदी का रायता। BREAKFAST बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में। ये पराठे बनाने के लिए हमें सिंपल घर के मसाले और दालें ही चाहिए। इसके लिए मैंने लिया है आधा कटोरी हरे साबुत मूंग, उसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया और अच्छे से वॉश कर लिया है। मैंने हरे मूंग की दाल ली है, आप चाहें तो चने की दाल भी ले सकते हैं, मूंग की धुली दाल भी ले सकते हैं, जो आपको दाल पसंद हो आप वो ले सकते हैं। एक कप लेंगे आटा और सिंपल मसाले हैं कटी हुई हरी मिर्च, अजवाइन, नमक, चाट मसाला, लाल मिर्च और हरा धनिया। सबसे पहले कुकर में हम एक गिलास पानी डाल देंगे। इसमें डालेंगे हरे मूंग, एक चम्मच डाल देंगे नमक और एक विसल आने तक पकाएंगे। जब तक ये कुकर ठंडा होता है हम आटा गूंद लेते हैं। उसके लिए बोल में हम लेंगे एक कप आटा, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी लाल मिर्च। इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से गूंद के इसका एक अच्छा सा डो रेडी कर लेंगे। आप लाल मिर्च इसमें चाहे तो कम या ज़्यादा डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा ऑयल लगा के हाथ में इस डो को अच्छे से चिकना कर लेंगे, तभी हमारे पराठे सॉफ्ट बनेंगे। इसे ढक के हम दस मिनट के लिए रख देते हैं। कुकर भी अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे हम खोल लेते हैं। इसे सिर्फ एक विसल ही लगानी है, ज़्यादा नहीं लगानी। ये मूंग देखिए पक गए हैं, इसे एक स्ट्रेनर में डाल देंगे और पानी इसका हम अलग कर देंगे। ये जो पानी है इसमें भी बहुत सारे न्यूट्रिशंस हैं, आप इसे फेंकें नहीं, इसे आप यूज़ कर सकते हैं, इसे आप आटा भी गूंद सकते हैं। अब लेंगे एक बोल में हम ये बॉईल किए हुए हरे मूंग, देखिए कितने खिले खिले बने हैं। इसमें डालेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, लाल मिर्च और डालेंगे हम इसमें चाट मसाला। नमक इसमें हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमने बॉईल करते हुए डाला था और आटे में भी हमने नमक डाला है, तो नमक हम इसमें हम नहीं डालेंगे। देखिए स्टफिंग हमारी रेडी है। जो हमने आटा रखा था रेस्ट करने के लिए लेंगे, इसको थोड़ा सा हाथ में तेल लगाकर चिकना कर लेंगे पहले अच्छे से। इसमें से एक छोटी सी लोई तोड़ेंगे, उसे अच्छे से गोल करके सूखे आटे में लपेटेंगे और इसको हम एक रोटी की तरह पहले बेल लेंगे। इसमें हम अच्छे से दो से तीन चम्मच भर के स्टफिंग डालेंगे, क्योंकि हरे मूंग का पराठा फटता नहीं है तो हम स्टफिंग इसमें अच्छे से करेंगे। ऊपर से हम लपेट लेंगे इसे, फिर से इसे सूखे आटे में लपेटेंगे और इसको हम इस तरीके से बेल लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी स्टफिंग हुई है, कहीं से भी पराठा खाली नहीं है और ज़्यादा ये मोटा भी नहीं है।
ये तो बन गया हमारा गोल पराठा। मैं आपको सिखाती हूँ स्टफिंग वाला ट्रायंगल पराठा कैसे बनाया जाता है। फिर से एक लोई लेंगे, उसे अच्छे से बड़ा सा बेल लेंगे। चाकू से कट करेंगे, लेकिन आधा ही कट करेंगे, पूरा नहीं करेंगे। उसके ऊपर लगाएंगे हम घी और स्टफिंग हम रखेंगे सिर्फ एक साइड में। यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से पूरे में स्टफिंग नहीं रखेंगे, साइड में रखेंगे और इसे अच्छे से हम सेट करेंगे थोड़ा सा। और फिर जो हमने कट किया है उसके दूसरी तरफ से हम इस तरीके से ट्रायंगल में लेते हुए फोल्ड कर देंगे। और ये देखिए इस तरीके से हम सेट करेंगे और प्रेस करते हुए इसे सील कर देंगे। हम इसे सूखे आटे में लपेटेंगे और हल्के हल्के हाथ से बेलेंगे। ये पराठा भी बहुत टेस्टी बनता है और देखने में भी प्यारा लगता है। हम रायता भी रेडी कर लेते हैं। दही लेंगे, उसमें डालेंगे चाट मसाला, लाल मिर्च, भुना हुआ जीरा, काला नमक और एक विस्कर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें डालेंगे रायते वाली बूंदी थोड़ी सी और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। रायता भी हमारा रेडी है। अब हम फटाफट पराठे सेक लेते हैं। उसके लिए लेंगे एक नॉन स्टिक तवा और पराठे इस पर डाल देंगे। तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए और फ्लेम को हम कर देंगे मीडियम लो, तभी पराठे हमारे अच्छे क्रिस्पी बनेंगे। इसे अलट पलट कर घी लगाकर अच्छे से हम सेकेंगे। ऊपर से बटर रख के हम सर्व करेंगे। पराठा देखिए हमारा रेडी है एकदम। आइए हम फटाफट ये ट्रायंगल वाला पराठा भी सेक लेते हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इसे बच्चे नान समझकर भी खा सकते हैं। इसे दोनों तरफ से दबा के अच्छे से सेक लेंगे और बटर रख के हम इसे भी सर्व कर देंगे। पराठे हमारे सर्व करने के लिए रेडी हैं। पापड़ रोल बनाने के लिए इसे सेक के गरम-गरम ही फटाफट हम इसे रोल कर देंगे। चलिए BREAKFAST की थाली लगा लेते हैं। पहले हम रखेंगे रायता, फिर रखेंगे हम सैलेड। मैंने खीरा और चुकंदर को इस तरीके से टूथपिक में सेट करके रखा है। एक आम को मैंने इस तरीके से काट लिया है। पापड़ रोल भी रख दिया है और हम रख देंगे इसमें गर्मा गर्म बटर के साथ पराठे। BREAKFAST THALI हमारी एकदम रेडी है। जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, घंटे का बटन भी ज़रूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।